Now students, let us discuss that what is the impact of unit testing. यानी अगर हम यूनिट टेस्टिंग करते हैं तो what are we getting actually? So this, because this is a very very valid thing कि why to do unit testing at up, यानी अपफ्रंट हम क्यों करें यूनिट टेस्टिंग, हम क्यों करें? ये यूनिट टेस्टिंग के दो तीन मेन मेन रीजन है। सबसे कॉमन रीजन जो है, जिस बंदे ने या जिस डेवलपर ने या जो ओनर है कोड का, जिसने लॉजिक लिखी है, जिसने कोड लिखा है, नेचुरली और साइकोलॉजिकली जो, जो डेवलपर होता है उसको अपने कोड का जो वीक पॉइंट होता है या जो फ्लॉ, जो पोटेंशियल फ्लॉ होता है वो डेवलपर से अच्छा किसी को नहीं पता होता। यानी चाहे वो एक्सेप्ट करे या ना करे, उसको अपने प्रोग्राम के वीक पॉइंट्स, यानी वो, वो, अ, वो, अ, आप कह रहे हैं कि वो पॉइंट जहां पे आपका कोड ब्रेक होगा, वो एज केसेस, वो बाउंड्री केसेस जो हो सकते हैं कि टेस्टिंग टीम उसको बॉदर भी ना करे, लेकिन वो डेवलपर को जरूर पता होंगे, नंबर वन। नंबर टू, जो यूनिट टेस्टिंग है ना, वो अमूमन हम लोग इंडिपेंडेंटली ऑफ एनीथिंग करते हैं, यानी आइसोलेशन में की जाती है जस्ट टू वेरीफाई के विदाउट एनी एक्सटर्नल इंपैक्ट जो हमारा जो कोड है वो सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर आपका कोड यानी जो यूनिट है अगर वो सही तरीके से काम कर रहा है और वो जब आप उस, उस कोड को मर्ज करते हैं विद सम अदर यूनिट और कोई और यूनिट अगर सही तरीके से काम नहीं कर रहा, तो आपके कोड की ये गारंटी मिनिमम है कि आपकी जो लॉजिक है वो सही चलेगी। अब, अब जो यूनिट टेस्टिंग है या जो यूनिट है उसकी बाय डेफिनेशन मतलब ये है कि एक, अ, independently executable chunk of code है। तो अगर किसी दूसरे यूनिट के साथ आपका कोड नहीं भी चल रहा तो दिस डज नॉट मीन कि पूरे का पूरा प्रोग्राम फेल हो गया या जो आपका, जो आ-, आपका पूरा का पूरा आपका सॉफ्टवेयर था वो फेल हो गया, यानी हंड्रेड परसेंट फेलियर नहीं होगा, क्योंकि एक अगर डेवलपर ने यूनिट टेस्ट पास किया हुआ कोड का तो इट विल रन। जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि हम बेसिकली नॉइज पास ऑन नहीं करना चाह रहे, यानी हम आज हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जो नॉइज, आई मीन ऑब्वियसली जो, जो नंबर ऑफ बग्स हैं वो हम शुरू में ही कैच करना चाह रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे कोड बेस ज्यादा होना शुरू हो जाता है ना, no matter how good programmer you are, no matter how experience programmer you are, increasing code base में बग्स को रोकना फ्रॉम द टेस्टिंग टीम वो बड़ा मुश्किल हो जाता है। रीजन, जैसे जैसे आपका कोड बेस इंक्रीज होता है ना, वैसे वैसे आपकी कवरेज ज्यादा होना शुरू हो जाती है। तो अगर शुरू में ही आपके जो, अगर आपने यूनिट टेस्ट शुरू से ही लिखे हैं तो आपके पास शुरू में ही चांस बहुत ज्यादा बन जाता है कि आपकी नॉइस फर्दर पास ऑन नहीं होगी। जब मैं नॉइस की बात कर रहा हूं तो एक्चुअली मैं एफर्ट की बात कर रहा हूं। अगर देखें एसडीएलसी में एफर्ट चाहे डेवलपर की साइड पर लगे या टेस्टिंग टीम की साइड पे लगे। ओवरऑल हम लोग जब प्रोजेक्ट की कॉस्ट निकालते हैं ना, तो वी जस्ट कैलकुलेट कि इस प्रोजेक्ट के ऊपर टोटल एफर्ट स्पेंड कितनी हुई है, चाहे वो डेवलपर करे, चाहे वो टेस्टिंग टीम करे, चाहे वो रिक्वायरमेंट की टीम करे। हमारा ओवरऑल गोल कतन ये नहीं होता कि डेवलपमेंट की एफर्ट कम करें, हमारा ओवरऑल गोल ये होता है कि हम ओवरऑल प्रोजेक्ट की जो एफर्ट है वो कम करें। रीजन, अगर प्रोजेक्ट की एफर्ट कम होगी तो ऑटोमेटिकली वो ट्रांसलेट होगी ओवरऑल कॉस्ट के अंदर। तो अब आप ये देखें, अगर यूनिट टेस्ट से अगर हम शुरू में अपने जो नंबर ऑफ बग्स हैं या जो डिफेक्ट्स हैं उनको हम कंट्रोलिंग पोजीशन में आ गए, यानी हमारा माइंडसेट ये है कि हमने जो बग्स हैं या जो डिफेक्ट्स हैं वो मिनिमम पे रखने हैं। यानी हो सकता है कि, अ, कॉस्मेटिक बग्स, नॉर्मल लेवल के बग्स, उनको हम चाहे केटर ना कर सकें, लेकिन वो क्योंकि ब्लॉकर लेवल के बग्स नहीं है तो वो हो सकता है कि वो आपके कोड से स्लिप थ्रू होके वो टेस्टिंग टीम के, के पास से भी वो स्लिप थ्रू हो जाए, वो इतना बड़ा मैटर नहीं करता। जो असल चीज जिसकी वजह से, अ, यानी किसी भी कंपनी को कॉस्ट पड़ती है ना, वो फंक्शनैलिटी के बग्स होते हैं। यानी आपकी हो सकता है कि due to, due to certain assumptions by the developer, यानी डेवलपर के पास उसने कुछ अपने पास एजम्पशंस की हुई थी, या due to, uh, due to having certain experience उसने कहा यार ये कोड कभी भी फेल नहीं होगा। और ये बहुत दफा होता है कि due to the, due to this the confidence, यानी किसी डेवलपर के पास इतना कॉन्फिडेंस है, हो सकता है उसके बाद एक्सपीरियंस हो, हो सकता है उसने उसी तरह का प्रोजेक्ट ऑलरेडी किया हो एंड सो ऑन, वो कहते हैं कि I don't need to write a unit test, ये कोड कभी फेल होगा ही नहीं। अब ये बहुत बड़ी और बड़ी खतरनाक किस्म की अजम्पशन है, लेकिन बिलीव मी, अ, अ, जो डेवलपर्स हैं they, they usually do these sort of assumption जो कि बड़ी खतरनाक प्रूव होती हैं। अगर इस तरह की एजम्पशन गलत प्रूव हो जाए या गलत ना भी हो, हंड्रेड परसेंट सही ना हो, तो और अभी आपने ये बात दिमाग में रखनी है कि वन मैन वन प्रोजेक्ट नहीं हुआ करता, वन मैन मल्टीपल, यानी, अ, वन प्रोजेक्ट मल्टीपल डेवलपर्स हैं। अगर आपके कुछ डेवलपर्स ने ये एजम्पशन कर ली, देखें अगर आपका सीनियर लेवल का developer unit test, uh, unit, uh, unit testing नहीं करेगा तो जो जूनियर डेवलपर्स हैं वो ऑटोमेटिकली, और I mean they won't do it, वो कहेंगे अगर हमारा सीनियर फॉर एग्जांपल हमारा लीड नहीं कर रहा तो why we should be doing it. तो यानी what I am talking about, I am talking about the culture. अगर आपकी, आपकी डेवलपमेंट टीम के अंदर यूनिट टेस्टिंग का कॉन्सेप्ट ही नहीं है या, या कल्चर ही नहीं है, तो ये एक बहुत बड़ा रीजन होता है डेवलपर, अ, अ, जो डिफेक्ट्स होते हैं या जो बग्स होते हैं उनका जो काउंट इंक्रीज होता है, ये बहुत बड़ी रीजन होती है कि जो कंपनीज हैं they don't have this culture of writing और, और doing the test, uh, the unit testing from the top. यानी हो सकता है एक टीम भी एक सीनियर बंदा है, उसके बाद एक्सपीरियंस है।
उसको इट मेक सेंस कि वो ये एज्यूम कर ले कि उसका उसका लिखा हुआ कोड उसमें नॉइस कम होगी। लेकिन जो जूनियर लेवल के डेवलपर्स हैं they can't do this assumption. अगर वो ये एजम्पशन इस बेसिस के ऊपर कर रहे हैं कि क्योंकि हमारा लीड भी यूनिट टेस्ट नहीं लिख रहा या यूनिट टेस्टिंग नहीं करता, तो we have we also have the right not to do the unit testing और इस तरह की चीजें। तो जो कोड बेस है, कोड बेस ने ये कतअन डिस्टिंग्विश नहीं करना कि जिस कोड में इशू आ रहा है या जिस कोड में डिफेक्ट्स ज्यादा आ रहे हैं उसको चेक इन सीनियर डेवलपर ने किया था या जूनियर डेवलपर ने किया था। And likewise a testing team, जो टेस्टिंग टीम है जब उन्होंने कोई डिफेक्ट या बग रिपोर्ट करना है, they won't take into the consideration कि जो सीनियर बंदा है उसके काम में बग आ रहा है कि जूनियर जो बंदा है उसके काम में बग आ रहा है। बग बग ने आना है और फिर उसने फिक्स होना है। तो just try to remember the the bug reporting life cycle के कि बग ने पहले रिपोर्ट होना है, उसकी एफर्ट है, उसको उस बग ने दोबारा फिक्स होना है, उसकी एफर्ट है, उस बग ने दोबारा रीवेरीफाई होना है, उसकी एफर्ट है। और if all these three steps go successfully, तो तभी जाके आपका कोई डिफेक्ट सक्सेसफुली क्लोज होगा। अदरवाइज जो आपका डिफेक्ट है it will keep on rolling, यानी रोलिंग से मुराद ये होती है कि वो कभी क्लोज नहीं होगा, वो बैकलॉग में जाता जाएगा। और बैकलॉग में जाने से मुराद ये है कि जैसे जैसे कोड बेस इंक्रीज होगा उस बैकलॉग से उस बग के फिक्स होने का चांस उतना ही कम होता जाएगा। यानी अगर नई रिलीजेस आती जा रही हैं, नया कोड बेस चेक इन होता जा रहा है, तो नए कोड बेस के ऊपर कोशिश होगी हमारी कि हमारे पास जो जो नए डिफेक्ट्स हैं या जो नए बग्स हैं वो ना आए, जो पुराने बैकलॉग हैं। और एक बात याद रखें, जब भी किसी प्रोडक्ट का हम लोग कहते हैं ना कि जी एक्स वाई जेड प्रोडक्ट के अंदर इतने बैकलॉग में बग्स पड़े हुए हैं, वो एक्चुअली ऐसे ही जनरेट होते हैं। यानी एब्सेंस ऑफ यूनिट टेस्ट, या अब आप देख लें कि डेवलपर लेवल पे अगर हम यूनिट टेस्ट मिस आउट कर रहे हैं या हमारे पास कल्चर है, हम हम उसको लिख ही नहीं रहे हैं, तो उसका इम्पैक्ट प्रोडक्ट के ऊपर बड़ा खतरनाक होता है, क्योंकि आपका जो बैकलॉग होता है वो वो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज करता है। और एक बार अगर बैकलॉग आपके बग्स का इंक्रीज करना शुरू कर दे, it is very very difficult to control and reduce it at the same pace जिस पेस पे वो रिपोर्ट हुए हैं।